अस्सलाम वालेकुम एंड welcome class. मैं हूं आपका टीचर Syed Bakht। हम पढ़ रहे हैं 1st year mathematics। आज डिस्कस करने जा रहे हैं Exercise 2.2 की क्लास नंबर 6। जी हाँ, क्वेश्चन नंबर 6 के दोनों पार्ट्स बहुत ही स्मॉल स्मॉल से पार्ट्स हैं। As you can see that book सामने रखिएगा। पर यहाँ पे एक छोटी सी अनाउंसमेंट कर दूं, as you know that class 0 देखनी बहुत ज़रूरी है 2.2 की। इसलिए मैं हमेशा सजेस्ट करता हूँ कि जितनी भी एक्सरसाइजेज मैंने अब तक एक्सरसाइजेज अब तक कवर की हैं, वो सारी की सारी एक्सरसाइजेज को मैंने प्लेलिस्ट बना के यूट्यूब पे सेव कर दिया। तो आप जब भी मेरे चैनल पे जाओ तो प्लेलिस्ट वाले पोर्शन में जाया करो और एक्सरसाइज को प्लेलिस्ट से क्लिक करके देखा करो, ताकि क्लास 0 से ऑनवर्ड या 1 से ऑनवर्ड पूरी एक्सरसाइज को देखा करो, कोई चीज़ मिस ना हो जाए। अगर किसी ने क्लास 0 नहीं देखी हुई तो आई हाईली रिकमेंडेड that कि पहले आप क्लास 0 देख के आओ, फिर इस पे जंप करना, क्योंकि इसमें कन्फ्यूजन ना हो जाए आपको। और क्लास 0 में जो हमने बेसिक सीखा था वेन डायग्राम को लेकर, वही इसको थोड़ा सा घुमा फिरा के गेम बना के पेश किया गया क्वेश्चन नंबर 6 में, और इसको सीखने में बहुत मज़ा आने वाला है। वेन डायग्राम के साथ हम खेलने लगे हैं। अब तक हम सेट्स के साथ तो बहुत दफ़ा खेल चुके हैं, बचपन से काफ़ी क्वेश्चंस किए हैं, जैसे सेट्स में यूनिवर्सल से माइनस कर देना, एम से बी को माइनस करना, मल्टीप्लाई करना, subset, etcetera etcetera. There are so many, a lot of data we have already memorize it. या लेकिन आज हम क्या डिस्कस करेंगे? आज हम डिस्कस करेंगे वेन डायग्राम का खेल। तो खेलते हैं वेन डायग्राम के साथ। So without further ado let's get started. Welcome back guys. Start करते हैं क्वेश्चन नंबर 6 को। पहले स्टेटमेंट को रीड आउट कर लेते हैं। Using Venn diagrams of course to verify the following. हमने वेरीफाई करना है इन स्टेटमेंट्स को, यानी प्रूव करना है कि left hand side right hand side के इक्वल है। या तो हम प्रूफ की बात कर लेते हैं। देखें लिखा क्या है, जल्दी से मैं जंप करता हूँ ना क्वेश्चन पे। ए माइनस बी, यानी कि ए में से बी को माइनस करें तो क्या आता है? सादी सी बात है। अगर मैं यहाँ पे ए एक सेट लेट कर लूँ जिसमें वैल्यूज़ हों 1 से लेके 5 तक, और बी भी एक सेट लेट कर लूँ जिसमें वैल्यू हो 2 3। अब कहेंगे सर 2 3 क्यों टेक किया आपने? देखो ओवरलैपिंग शो कर रहा हूँ यहाँ पे मैं, and you know that overlapping sets वो सेट्स होते हैं जिनमें कुछ एलिमेंट्स दोनों में सेम होते हैं सेट्स में। इसलिए क्या क्लास 0 से ऑनवर्ड पूरी एक्सरसाइज देखा करो। अगर किसी ने मिस की हुई है क्लासेस, प्लेलिस्ट में जाओ और 2.2 को क्लास 0 से ऑनवर्ड सीक्वेंस में देखो। Okay, so for example class A में जो एलिमेंट्स हैं उनके कुछ एलिमेंट्स क्लास बी में भी मौजूद हैं, तो उसकी डायग्राम कुछ ऐसी ही बनेगी। वैसे भी ए बी को बुक में, की बुक्स में यहाँ वहाँ ऐसे ही बनाया जाता है। तो ए माइनस बी को मैं कैसे शो करूँ? ज़रा इमेजिन करो कि ए के एलिमेंट्स में से बी के एलिमेंट्स को माइनस कर दिया जाए तो क्या बचेगा? सिर्फ ए के एलिमेंट्स, ऑफ कोर्स ना। या तो हम क्या करेंगे, सिर्फ ए के जो एलिमेंट्स हैं उसको ड्रॉ करेंगे। ये जो बीच में ओवरलैप कर रहा है इसको भी कलर नहीं करेंगे। तो आपने प्यारा प्यारा कलर करना है, मैं थोड़ा भद्दा सा बुरा सा कलर कर रहा हूँ, आपने अच्छा और प्यारा कलर करना है। ऑलराइट, ये ए है हमारा। <laughs> ओके, तो बस ए वाला एरिया कलर हो जाएगा। इंटरेस्टिंग साइड तो ये है, क्योंकि ये तो सिंपल था। यहाँ पे सिचुएशन कुछ यूँ है, ए है, यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट है, इस पूरे प्रोसेस को शो करना है। तो जब भी कोई प्रोसेस आ जाए वेन डायग्राम में, तो मैं एक रिकमेंडेशन देता होता हूँ, आपको भी वही दूंगा कि आप क्या किया करो, सीक्वेंस में किया करो, यानी ए को अलग कर लो, बी के कॉम्प्लीमेंट को अलग कर लो, समझ गए ना, और फिर इनका यूनियन ले लो, <laughs> या तीन वेन डायग्राम बनेगी उसके अकॉर्डिंग। या देखो ए, तो ए को तो सिंपली शो करना ईजी है कि जी ए के एलिमेंट्स को शो करना है, तो भैया वो तो ए के सारे एलिमेंट्स कलर हो गए, तो कलर कर देता हूँ, लेकिन अभी एक बात बताना चाह रहा हूँ इसलिए कलर नहीं कर रहा हूँ। बी का कॉम्प्लीमेंट इधर शो करेंगे, यानी कि यू में से बी को माइनस करेंगे तो यू का पूरा एरिया आ जाएगा। I hope आप समझ रहे हो, ठीक है, ओके। फिर इसका यूनियन ले लेंगे, पर मैं ये चाह रहा हूँ कि आप क्या काम करो, आप ए और बी ना लिखो, आप वही डायग्राम बनाओ जिसकी आपको आदत है कि ए और बी दोनों की डायग्राम। मेरी बात को ठीक से सुनना, ठीक है। उसकी रीज़न क्या है, अगर मैं ऐसे करूँगा तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आएगी, ठीक है। वैसे आप दोनों तरीकों से कर सकते हो, जैसे मैं पहले करने लगा था क्योंकि मैं वैसे ही करता होता हूँ कि सिर्फ ए को लिखा, सिर्फ बी को लिखा, लेकिन क्योंकि बुक में, की बुक्स में अक्सर जगहों पर इन सिचुएशंस में भी दोनों को लिखा गया है ऐसे ही, इसलिए मैं आपको कुछ इस अंदाज में करवा रहा हूँ ताकि आप अगर बुक पे देखो तो मुझे गलत ना ठहराओ। समटाइम प्रॉब्लम होती है कि सर बुक पे तो ऐसे कहीं नहीं हुआ हुआ जैसे आपने करवा दिया, तो बुक में ऐसा हुआ हुआ भैया, ठीक है। अब ए भी हमने सब में लिख लिया, इस क्वेश्चन की बात अभी हो रही है ना, तो इसकी बात ही करते हैं। अब हम इन चीज़ों को इकट्ठा करते हैं। पहले बात करते हैं सिर्फ ए की। तो ए को कैसे शो किया जाए, you know that ए पूरा कलर होगा। अब हमने वो वाला एरिया जो बी में जा रहा है वो भी कलर करना है, क्यों? क्योंकि ए के सारे एलिमेंट्स की बात आ रही है, ए के सारे elements, I hope you get it. क्यों? क्योंकि ए के सारे एलिमेंट्स, मैं तीन चार दफ़ा बोल रहा हूँ यार, ए के सारे एलिमेंट्स चाहे वो बी में जा रहे हैं या नहीं जा रहे, डजेंट मैटर, हमने ए पूरा कलर कर दिया, ये हो गया ए। बी का कॉम्प्लीमेंट कैसे शो करें, यू में से बी को माइनस कर दिया, यू पूरा का पूरा यू है, इसमें से अगर मैं बी को माइनस कर देता हूँ, यू में से बी को माइनस कर देता हूँ, तो भैया यू पूरा ही कलर होगा ना, सिर्फ यू, ए को बीच में नहीं लाना आपने, ठीक है, क्योंकि ए की बात हम कर चुके हैं। मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, ए तो कलर नहीं होने वाला, वो तो पहले से कलर्ड है ना। अगर आप चाहो तो आप समझ लो कि ए पहले से कलर्ड है तो उसको बेशक ऐसे शो कर लो, वैसे मैं करना नहीं चाहता यहाँ पे, लेकिन समझ लो कि ये कलर्ड है, पहले से ही कलर्ड है, ठीक है। इस स्टेप से हम अगले स्टेप में गए हैं, इसको टेक किया, बी का कॉम्प्लीमेंट फाइंड कर रहे हैं, सिर्फ बी को माइनस कर दिया किसमें से, यू में से, तो पूरा एरिया समझो कलर हो गया सिवाय बी को छोड़ के, बी का एरिया छोड़ के बाकी सारा एरिया कलर हो गया, बस ये समझ लो। अगर सिर्फ बी लिखते हो, सिर्फ बी यानी ए है ही नहीं, तो फिर बी खाली रहेगा, बाकी सारा एरिया कलर हो जाएगा। अब हमने इन दोनों का यूनियन लेना है, या वैसे तो यूनियन मैंने ले लिया, आंसर तो लिख दिया, लेकिन अब अगले स्टेप में करते हैं क्योंकि ए अगर कलर नहीं है तो ये स्टेप आएगा। ओके, तो ए यहाँ पे कलर हो गया, यू यहाँ पे कलर हो गया, इन दोनों का यूनियन क्या होगा कि ये एरिया भी कलर्ड है और ये वाला एरिया भी कलर्ड है, यानी बी कॉम्प्लीमेंट में ये पूरा एरिया कलर्ड है, ए कॉम्प्ली-, ए में सिर्फ ये वाला एरिया कलर्ड है या फील्ड है, ठीक है। तो अगर मैं इन दोनों का यूनियन ले लूँ, यूनियन है कि इंटरसेक्शन है, सॉरी इंटरसेक्शन, यार मैंने यूनियन लिखा हुआ है, सॉरी फॉर दैट। क्यों, उसकी रीज़न क्या है, मैंने एक ओल्ड बुक में देखा था, वहाँ लिखा हुआ था यूनियन, तो मैंने बुक जब लिखी, क्वेश्चन लिखा तो यूनियन लिख दिया। फिर मुझे अचानक ख्याल आया कि मैं दूसरी बुक से भी टैली कर लूँ जो न्यू बुक्स हैं, तो न्यू बुक्स में था इंटरसेक्शन, जो न्यू बुक्स हैं आपकी 2017, 18, 19 आई थिंक सो या तब की, तो वहाँ इंटरसेक्शन है। तो अब हम इंटरसेक्शन फाइंड करते हैं। सॉरी मैं यूनियन की तमहीद बांध रहा था, अब इंटरसेक्शन की बात करते हैं, ठीक है। यूनियन अगर होता तो क्या होता, ये आंसर होता, यानी इन दोनों को इकट्ठा करते तो यही बनता। लेकिन अब इंटरसेक्शन, अब इंटरेस्टिंग होने लगा काम, जरा ठीक से सुनना। इस चीज़ को देखो और इस चीज़ को देखो, दोनों में कॉमन क्या है, इंटरसेक्शन। अगर मैं इन दोनों में ले लूँ तो इनमें कॉमन क्या आएगा, <laughs> ज़रा सोचो, इट्स इंटरेस्टिंग यार। देखो ये और ये तो नहीं कॉमन, बी भी नहीं कॉमन, सिर्फ ए वाला एरिया दोनों में फिल हो रहा है, ए वाला एरिया दोनों में फिल हो रहा है, इसलिए क्योंकि ए वाला एरिया दोनों में फिल हो रहा है इसलिए ए वाले एरिया का ही कॉमन आएगा, इंटरसेक्शन आएगा। I hope आप बात को समझ रहे हो। पूरा एरिया ए का, ये नहीं कि सिर्फ ए, ए वाला एरिया, ए का पूरा एरिया पूरा आएगा ना, या क्योंकि इसमें भी और इसमें भी। मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। देखो ए पूरा एरिया कलर हो गया, ए का पूरा एरिया आपने कलर कर दिया, यहाँ यू पूरे को कलर किया और बी वाले हिस्से को सिर्फ माइनस कर दिया, तो बी वाला हिस्सा हमने माइनस कर दिया। अब अगर इन दोनों का मैं इंटरसेक्शन लेता हूँ, अगर आप इन दोनों का इंटरसेक्शन लेते हैं तो क्या होगा, ए इसमें भी कलर्ड है, इसमें भी कलर्ड है, कॉमन है ए, तो ए को कलर कर देंगे, दैट्स इट, सादी सी बात है। आई होप सो कि आप समझ गए होगे। इसकी प्रैक्टिस ज़्यादा कर लेना, ये बिल्कुल भी टफ नहीं है, इसको टफ कंसीडर ना करना, सिर्फ प्रैक्टिस का खेल है। ये भद्दा सा ए लिखा मैंने, सॉरी फॉर दैट, ये ए है जिसको मैंने पूरा कलर कर दिया और ये फाइनल आंसर है, that's it. Okay let's continue. A minus B का complement intersection B is equal to B. तो पहली बात तो ये कि राइट हैंड साइड की बात मैं पहले करना चाहूँगा यहाँ पे, क्यों? क्योंकि बी क्लियर हो जाए ना कि आंसर क्या आने वाला है। तो सिर्फ राइट हैंड साइड को देखना, ये राइट हैंड साइड का लेफ्ट नहीं भैया राइट, क्या हो गया मुझे, it's okay. Right hand side का आंसर क्या होगा, रफ सा बना रहा हूँ, ठीक है, ये यू है, ये आपका फॉर एग्जांपल बी है, ठीक है। तो शो कैसे करेंगे, बड़ी सादी सी बात है यार, हमने सिर्फ बी को शो करना है तो बी वाला एरिया कलर हो जाएगा, दैट्स इट। <laughs> इतना ईजी या इतना ईजी है। हमारा फाइनल आंसर ये आना चाहिए कि सिर्फ बी कलर्ड है। बी को शो ऐसे ही करेंगे ना, आई होप आप समझ रहे हो मेरी बात को। अब बात करते हैं कि इस पूरे एरिया का आंसर बी आता है कि नहीं, तो शुरू करते हैं। सबसे पहला पॉइंट है ए माइनस बी, तो वो तो ईजी है आपके लिए, ए माइनस बी हुआ हुआ है। चलें ए माइनस बी, ए बी लिखा, ए में से बी को माइनस करें तो कौन सा एरिया आएगा, सिर्फ ए वाला एरिया। कौन सा एरिया, सिर्फ ए वाला एरिया। आपने प्रॉपर फिल करना है, मैं तो बस रफ सा कर रहा हूँ ना, आपने प्यारा प्यारा करना है। तो सिर्फ ए वाला जो एरिया वो आएगा, तो ए वाला एरिया आ गया, एक स्टेप तो हो गया। अब ए माइनस बी का क्या चाहिए, कॉम्प्लीमेंट।
यानी कि यू में से ए माइनस बी का जो आंसर आया है उसको माइनस करना है। बात को समझ रहे हो? ए माइनस बी किया तो सिर्फ ए वाला एरिया आ गया। अब यू तो ये पूरा एरिया है, तो अगर मैं पूरे एरिया में से इस एरिया को माइनस करूं तो क्या कलर होगा? सारा कलर होगा इस हिस्से को छोड़ के। बात को समझ रहे हो ना? ठीक है, मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। यू का मतलब है इंक्लूडिंग दिस आल्सो, यू का मतलब है सारा कुछ, ठीक है। तो यू में से अगर मैं ए माइनस बी का जो आंसर आया है, ए माइनस बी का आंसर आया है ये, जैसे फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं लेट कर लेता हूँ, ए है हमारा 1 2 3 4 एंड 5, बी है हमारा 2 3, ओके, और यू है हमारा 1 से लेकर 10 तक। ये रफ सी, रफ सा लिख रहा हूँ इसलिए समझ लो ऐसे ही बस, ठीक है, ओके। अगर मैं ए माइनस बी करता हूँ तो आएगा 1 4 एंड 5, ठीक है। वो हमने कलर कर दिया कि सिर्फ ए वाला, वो नहीं जो बी में जा रहा है उसको इंक्लूड नहीं करेंगे, ए माइनस बी में सिर्फ ए वाला एरिया। मैं डिटेल में इसलिए जा रहा हूँ अच्छे से समझ आ जाए। अब ये वाला जो एरिया है ए माइनस बी, उसका ए माइनस बी का फॉर एग्जाम्पल आंसर आया है 1 4 एंड 5। अगर मैं यू में से, कॉम्प्लीमेंट का मतलब है कि यू में से इनको माइनस करूं 1 4 और 5 को, तो सिर्फ ये वाला एरिया फिल नहीं होगा, बाकी टोटल एरिया फिल हो जाएगा, बी इंक्लूडिंग आल्सो। यही बताना चाह रहा हूँ कि बी वाले एलिमेंट्स भी आएंगे, आप चाहे गौर कर लो, चाहे मैथमेटिक्स के टर्म के अकॉर्डिंग देख लो, बी वाला एरिया आएगा या आप आई होप सो कि अब आप ठीक से समझ रहे हो। मैं रिपीट कर देता हूँ, डोंट वरी, कि बी हमारा पूरे का पूरा ये बीच वाला एरिया भी आएगा। क्यों? यू हो रहा है, यू आ रहा है ना, ठीक है। तो यू का मतलब है टोटल फील्ड है, एक्सेप्ट छोड़ के किसको, सिर्फ इस हिस्से को छोड़ के। आई होप ये तो आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है, ओके। ये आ गया हमारा ए माइनस बी का कॉम्प्लीमेंट। इसके आगे ही हम बना लेते हैं, ये चीज़ तो हमने क्रिएट कर ली। अब इंटरसेक्शन किसके साथ लेना है, इंटरसेक्शन लेना है किसके साथ, बी के साथ। तो बी भी बना लेते हैं रफ सा, वैसे इसकी ज़रूरत नहीं है लेकिन फिर भी रफ सा बना लेते हैं। ये बी है हमारा, और बी को शो कैसे करते हैं वो तो हमने पहले ही किया हुआ है कि हम इसको फिल कर देते हैं, बी को फिल कर देते हैं। ऑलराइट, या आई होप यहाँ तक आपको क्लियर है। मैं थोड़ा स्लो हो जाता हूँ, सॉरी उसके लिए, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आपको अच्छे से समझ आए। ये बी है यार, बाहर ही लिख देता हूँ। तो बी फिल हो गया। अब इन दोनों का इंटरसेक्शन लेना है। इंटरसेक्शन तो हमने पहले भी लिया था कि यहाँ पे देखा था कि ए पूरा पूरा फिल है, तो ए पूरा फिल हो गया था। वैसे यहाँ पे बी ये भी पूरा फिल है, बी ये भी पूरा फिल है, तो अगर मैं इनका इंटरसेक्शन लेता हूँ तो सिर्फ बी है जो कॉमन है दोनों में। तो बी को अगर मैं इंटरसेक्शन, ये पूरे हिस्से का ए माइनस बी कॉम्प्लीमेंट का इंटरसेक्शन लूँ बी के साथ, तो इंटरसेक्शन में आंसर क्या आएगा, बी। तो बी पूरे का पूरा फिल हो रहा है, तो यहाँ पे हम बी पूरे का पूरा फिल कर देते हैं। ये बी पूरे का पूरा समझो मैंने क्या कर दिया, फिल कर दिया। ये पूरा प्रोसेस है। नाउ ए माइनस बी का कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट, यानी कि ये स्टेप है पहले, फिर है ये पूरा का पूरा स्टेप, और इस स्टेप के बाद आपका ये वाला स्टेप है।
या और फाइनल आंसर में हमने देखा कि जो राइट हैंड साइड थी सिर्फ बी कलर्ड था, वही लेफ्ट हैंड साइड का आंसर आया सिर्फ बी कलर्ड है। एंड आई होप सो कि मैं आपकी हेल्प कर पा रहा हूँ। एक चीज़ और, एंड पे ना लाजमन ये लिख दिया करो, इधर भी लिखना चाहिए था कि हेंस आपने ये लिखना है प्रूव्ड नाउ। मैं तो बस रफ सा काम लिख देता हूँ ना, आपने नीट नीट करना है। Okay, A minus B is equal to A intersection B का कॉम्प्लीमेंट, इधर भी आपने एंड पे लिख देना है हेंस प्रूव्ड। ये तो आप जानते ही हो कि पूरे का पूरा क्वेश्चन फिर से लिखना है, ए माइनस बी का complement intersection B is equal to B, that's it. And I hope कि मैं आपकी हेल्प कर पा रहा हूँ और आप अच्छे से समझ रहे हो चीज़ों को। प्रैक्टिस इसकी ज़्यादा से ज़्यादा कर लेना, चीज़ें सीखने को मिल रही हैं। आई आई होप सो कि मैं आपकी अच्छे से हेल्प कर पा रहा हूँ सीखने में। सिर्फ मैथ्स और क्वेश्चंस करना काम नहीं है, सीखना काम है कि वेन डायग्राम कहीं भी किसी भी तरह की आ गई तो हम सॉल्व करके देख सकते हैं, बिकॉज हमारे कॉन्सेप्ट्स मजबूत हैं। तो आपने अपने कॉन्सेप्ट्स को बेटर से बेटर, स्ट्रॉन्ग से स्ट्रॉन्ग बनाना है ताकि आपका math अच्छा हो जाए, और math अच्छा हो गया एग्जाम तो आप कर ही लोगे इंशाल्लाह। एंड आई होप सो कि मैं आपकी हेल्प कर पा रहा हूँ। And good luck for everything. फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। प्रैक्टिस करते रहिएगा, अपना और अपने घर वालों का बहुत ख्याल रखिएगा। खुदा आप सबको बहुत खुश रखे और बेहद कामयाब करे। खूब मेहनत करते रहिए लेकिन स्मार्ट वर्क के साथ। अल्लाह हाफिज़ क्लास।